पाव भाजी तो सभी को बहुत पसंद होती है और आज हम इसे इस तरीके से तैयार करेंगे कि 15 से 20 मिनट में आपकी पाव भाजी बनकर तैयार हो जाएगी। इसको ना तो आपको ज़्यादा घोटना पड़ेगा और ना ही घंटों किचन में खड़े रहना पड़ेगा। तो hello friends, welcome to food junction. आइए स्टार्ट करते हैं पाव भाजी बनाना। देखिए, इसके लिए मैंने काफ़ी तरीके की सब्जियां ले ली हैं। आप इसमें कोई भी सब्जी का यूज़ कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पे मैंने चुकंदर भी यूज़ करा है क्योंकि इससे पाव भाजी का कलर बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ी सी गोभी, बीन्स, गाजर, तीन से चार कली लहसुन की, थोड़ा सा अदरक। लहसुन और प्याज बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो मत लीजिएगा। एक बैगन लिया है और तीन हमने टमाटर लिए हैं। तो सबसे पहले हम इन सभी सब्जियों को अच्छे से वॉश कर लेते हैं और छील कर कट कर लेते हैं। देखिए, सारी सब्जियां मैंने यहाँ काट ली हैं और हम इसी कुकर में सभी सब्जियों को एक साथ बॉईल कर लेंगे। तीन यहाँ मैं हरी मिर्च का यूज़ कर रही हूँ और इसी में ही मैं टमाटर कट करके भी डाल दूँगी। इसमें हमें सब्जियों को अलग-अलग करके बॉईल करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी और स्वाद में ये आपको बिल्कुल जो स्ट्रीट साइड पाव भाजी मिलती है वैसा टेस्ट देगी। इसमें अब हम ऐड करेंगे एक ग्लास पानी, एक चम्मच नमक, एक चम्मच हल्दी और इसको बंद कर कर हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे, कम से कम तीन से चार सीटी आने तक। यहाँ हमने ली है एक कटोरी मटर और इसको हम अलग बॉईल करेंगे क्योंकि इसे हम ऊपर से ऐड करेंगे। इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच पानी और आधा चम्मच चीनी डालकर इसको दो से तीन सीटी आने तक बॉईल कर लेंगे। मटर में चीनी हमने इसलिए ऐड करी है ताकि जो मटर का ग्रीन कलर है वो बना रहे। देखिए, इधर हमारी सारी सब्जियां भी बॉईल हो गई हैं। इसको हम अच्छे से मैश कर लेते हैं। तो एक मैशर ले लेते हैं और इन सभी सब्जियों को मैश कर लेंगे। कितनी जल्दी सारी सब्जियां बॉईल भी हो गई और मैश भी हो गई। अब चलते हैं इसे फ्राई करने की तरफ। तो देखिए, यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है और इसमें डाल दिया है थोड़ा सा बटर और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे देसी घी। आप चाहें तो सिर्फ बटर या सिर्फ देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच हींग, एक चम्मच जीरा और जीरे को अच्छे से भून लेंगे। देखिए, जीरा भी भुन गया है। अब इसमें हम डाल देंगे सारी सब्जियां जो हमने मैश कर ली थी।
और बस इसे हम 10 से 15 मिनट अच्छे से पका लेंगे। देखिए, सब्जी अब पक चुकी है। आप इसे बहुत ध्यान से चलाइएगा क्योंकि इसकी छींटें बहुत तेज़ आती हैं। लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे पाव भाजी मसाला। भाजी में मैंने लाल मिर्च का यूज़ नहीं किया है क्योंकि मैंने हरी मिर्च डाली थी और भाजी मसाले में भी मिर्ची होती है। भाजी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो सभी सब्जियों में आ जाए। इस तरीके से आप काफ़ी सारी पाव भाजी भी बहुत ही कम समय में बनाकर तैयार कर सकते हैं। देखिए 15 से 20 मिनट हमने भाजी को अच्छे से पकाया है और कितना अच्छा कलर भाजी में आ गया है। अब इसमें ऐड करेंगे दो नींबू का रस और इसको मिक्स कर लेंगे। सिर्फ एक से दो बार इसे चलाना है। बिल्कुल परफेक्ट भाजी बनकर तैयार है। अब हम इसमें मिक्स कर देंगे बॉइल्ड मटर। मटर डालने के बाद भी हम इसे ज़्यादा नहीं चलाएंगे, वरना मटर हमारी मैश हो जाएगी। इसको बस हम हल्का सा ही चलाएंगे और ढककर 10 मिनट के लिए रख देंगे। चलिए तब तक पाव सेक लेते हैं। तो तवे पे हल्का सा बटर लगा लिया है और कट कर कर पाव को दोनों तरफ से सेक लेंगे। पाव को पलट लेते हैं और दोनों तरफ से सेक लेते हैं। अब बारी है पाव भाजी को सर्व करने की। तो यहाँ मैंने भाजी को गार्निश करा है थोड़े से बटर और प्याज के लच्छों के साथ। अब प्लेट में निकाल लेते हैं थोड़ी सी भाजी, उसको गार्निश करेंगे थोड़े से बटर के साथ और नींबू और प्याज के लच्छों के साथ। देखिए गर्मा गर्म पाव भाजी बनकर तैयार है। देखिए लग रही है ना स्वादिष्ट, है ना इसे बनाना आसान। अब कितने भी गेस्ट क्यों ना आ जाएं, आप इसे आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.